ये ये सही है। फिर प्राइवेट में बात करें तो प्राइवेट कंपनियां चूस लेती हैं, बच्चों को शक कर लेती हैं, दस दस घंटे बारह बारह घंटे काम करवाती हैं और दस हज़ार रुपये से स्टार्टिंग करती हैं, जो कि पीसीआई ना, ना इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन या पूरे वर्ल्ड में कोई नहीं लगाता, ये अपने मन से लगाते हैं अपने आप को रिप्रेजेंट करने के लिए। थोड़ा डॉक्टर वैसी फीलिंग आती है, जो कि बहुत ही मैं सटीक बोल। हेलो गाइस, क्या हाल चाल है आप सभी का? I hope आप बढ़िया होंगे। आज जो हम लोग शुरू करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो के बारे में, जो कि है मेरा पार्ट फोर, जिसमें कि हम सब जानेंगे बी फॉर्म के स्कोप के बारे में, एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में। ये पूरा वीडियो आप जरूर देखिएगा, स्किप मत करिएगा। यदि आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो जाके देखिए, वन टू थ्री तीनों जो है मैंने डाल चुका हूं और उसमें जो है आपका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस चीज को जरूर देखिएगा, आपको जरूर समझ में आने वाला है बहुत कुछ। यदि आप इस फील्ड के बारे में नहीं जानते हैं तो इस फील्ड के बारे में जरूर जानिए। और टेन प्लस टू की के स्टूडेंट हैं उनके लिए वीडियो विशेष रूप से बनाया जा रहा है, जो कि उनको एक पूरा एक जो है सिलेबस मिल सके इस सब्जेक्ट के बारे में, जो कि वो आने के बाद ना सोचे एक साल बाद कि मैंने क्या कर डाला। ठीक है, तो पूरा एक्सपीरियंस लीजिए, पूरा बातें समझने की कोशिश करिए, आपको जरूर समझ में आएगा दोस्तों। और इस वीडियो को जो है स्किप एकदम मत करिएगा, नहीं तो फिर आपको समझ नहीं आने वाला। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और अपने दोस्तों यारों को जरूर शेयर करिएगा। आज जो है बच्चों, हम मैंने जो है आपको टू ईयर के बारे में जरूर बताया है, डी फार्म के बारे में, और टोटल जो एडवांटेज डिसएडवांटेज के बारे में टोटल आपको मैंने एक्सप्लेन भी किया है। तो वहां पर जो है आपको समझ में आया होगा बहुत सारी चीजें कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। अब जो ये बी फार्म के फोर ईयर के बारे में बात करूंगा आज जो है, इसके बारे में बहुत सारी डिटेल में बात करूंगा। और मैंने इसके ऊपर एक वीडियो मैंने डाली है, ठीक है, बी फार्म के स्कोप के बारे में, उसका जो है मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके वहां पर आप देख लीजिएगा। ठीक है, आपको समझ में जरूर आएगा बहुत सारी चीजें, ठीक है, कि स्कोप क्या है, उसके एडवांटेज क्या है। ठीक है, तब भी मैं यहाँ पे समरी में कर देता हूँ, वहां पर जरूर लिंक आप जरूर देखिएगा और आई बटन में आपके शो करेगा, मैं जरूर लगा दूंगा, तो उसको जरूर देख लीजिएगा कि स्कोप के बारे में मैंने क्या बात की है। ठीक है, अब जो है बात करेंगे इस कोर्स के बारे में पूरी डिटेल में। तो देखिए, बी फॉर्म जो है ना आपका फोर ईयर का एक कोर्स होता है, ये एक इंडस्ट्रियल, ठीक है, इंडस्ट्रियल जिसके अंदर अस्सी परसेंट आता है, और एक हॉस्पिटल बेस्ड कोर्स है। ठीक है, हॉस्पिटल इसमें बीस परसेंट आता है। ठीक है, क्योंकि दो हज़ार जब पीसीआई के सिलेबस जब चेंज हुआ और दो हज़ार सोलह से लगा, तो कहीं जगह दो हज़ार सत्रह से जब बैच से लगा, तो इनके कोर्स को आप देखेंगे तो उसमें जो है अस्सी परसेंट इंडस्ट्री की बात की गई है। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में क्या होता है, रूल रेगुलेशन क्या होता है, डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंटेशन क्या होता है, ड्रग अप्रूवल क्या होता है, ठीक है, फिर जो है pharmacy प्रैक्टिस की भी बात की गई है, हॉस्पिटल pharmacy की भी बात की गई है, pharmacy प्रैक्टिस की भी बात की गई है, कम्युनिटी pharmacy की बात की भी की गई है। बच्चों, जब आपको समझ में नहीं आ रहा होगा मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है, तो आपको समझ में आ जाएगा, बस वर्ड याद समझ लीजिए, एक बार सुन लीजिए, फिर आप कभी ना कभी सुनेंगे तो आपको और समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर बच्चों मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि सिलेबस बटा कैसे है। ठीक है, तो इसमें अस्सी परसेंट जो है इंडस्ट्री और बीस परसेंट जो है इसमें हॉस्पिटल की बात की गई है, मतलब कि ये एक pharmacist कोर्स है। ठीक है, ये भी ठीक है।
यदि हम हॉस्पिटल की बात करें तो ये डी फार्म के इक्विवेलेंट बढ़ जाता है हॉस्पिटल में, ठीक है, हॉस्पिटल लेवल पे, हॉस्पिटल लेवल पे। क्यों? क्योंकि जो डी फार्म के बच्चे पढ़ते हैं same to same hospital level का ये भी पढ़ते हैं, ठीक है। इनके में एक दो सब्जेक्ट कम हो सकता है। 2020 में बेटा डी फार्म का सिलेबस चेंज हुआ और एजुकेशन रेगुलेशन में जो है इनके अंदर दो तीन सब्जेक्ट जो है एक्स्ट्रा किए गए हैं, जैसे फार्माकोथेरेप्यूटिक्स डाला गया एक साल का, ठीक है। तो इनके, इनके में आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। इनके अंदर फार्माकोलॉजी डेढ़ साल की है, मेडिसिनल केमिस्ट्री है, ठीक है, ये सब चीजें एक्स्ट्रा है तो उनके में नहीं है, ठीक है। मेडिसिनल केमिस्ट्री वो बेटा होती है जिसमें आप दवाई, दवाई पढ़ते हो ना, दवाई मेडिसिन जो पढ़ते हो तो मेडिसिन का स्ट्रक्चर क्या होगा, उसको सिंथेसिस कैसे करेंगे बच्चों, फिर जो है मेडिसिन का दूसरा फॉर्म भी कुछ बना सकते हैं, ये सब चीज जो मेडिसिन केमिस्ट्री एक टॉपिक होता है, एक सिलेबस होता है, उसमें पढ़ते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर जो है इनका 80% होता है और 20% इसमें रोल होता है, ठीक है। और मोस्ट ऑफ द जो है यह यदि डी फॉर्म ये बच्चे हैं तो ये चाहे तो बी फॉर्म भी कर सकते हैं, उनके लिए तीन साल का होता है, उसको कहते हैं लेटरल एंट्री, ठीक है, बी फॉर्म लेटरल एंट्री, ठीक है। ये सिक्स सीट होती है ज़्यादातर कॉलेजों में जो चलाते हैं, और उसमें लेटरल एंट्री मिलती है और तीन साल का कोर्स होता है, मतलब डायरेक्ट बी फॉर्म जो होता है वन टू थ्री फोर ये सेमेस्टर होता है, एक सेमेस्टर एक ईयर में, एक ईयर में दो सेमेस्टर होते हैं, दो दो दो, कुल मिला के एट सेमेस्टर का होता है, ठीक है। तो एट सेमेस्टर का होता है, तो जो ये डी फॉर्म के बच्चे होते हैं वो लेटरल एंट्री करते हैं इनके सेकेंड ईयर में, ठीक है, फर्स्ट ईयर में नहीं बेटा, सेकेंड ईयर में, ठीक है। तो सेकेंड ईयर में एंट्री करते हैं यदि वो हायर एजुकेशन लेना चाहते हैं, ग्रेजुएशन का लेवल लेना चाहते हैं, तो उनको जो है इसमें एंट्री मिलती है। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे चलता है ये, ठीक है। तो ये है बी फॉर्म लेटर एंट्री, जो डी फॉर्म के बच्चे लेटर एंट्री लेते हैं बी फॉर्म के कोर्स में। अब जो बी फॉर्म फर्स्ट ईयर से पढ़ता है उनको रेगुलर बच्चे कहते हैं, रेगुलर स्टूडेंट होते हैं वो वन टू थ्री फोर जो अपनी पढ़ाई करते हैं, ठीक है। अब देखिए इनमें जो है स्कोप की बात की जाए तो अब जाहिर सी बात है कि ग्रेजुएशन लेवल है तो स्कोप भी बढ़ेंगे, नौकरियाँ भी बढ़ेंगी, दूसरे फील्ड में भी आप जा सकते हैं, मतलब ग्रेजुएशन भी कर सकते हैं, दूसरी चीज़ें भी आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है। अपने फील्ड के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को इसमें मिल जाती हैं। आप गवर्नमेंट की तैयारी भी कर सकते हैं, गवर्नमेंट एग्जाम्स होते हैं, एसएससी होता है, सीजीएल होता है, आईएएस, पीसीएस, ठीक है, सिविल सर्वेंट का एग्जाम होता है, ठीक है, फिर जो है क्या नाम है कि बैंक का एग्जाम होता है। ये सारे जो एग्जाम के लिए आप क्वालिफाइड कर जाते हो और कहते हैं आप इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए एलिजिबल हो जाते हो, मतलब, ठीक है। तो ये सब चीजें आपको इस फील्ड में देखने को मिल जाती हैं। फिर जो है आपको क्या होता है इस फील्ड में, तो इस फील्ड में जो है हायर एजुकेशन में भी जा सकते हो आराम से, हायर एजुकेशन में जा सकते हो। तो देखिए आम मैंने आपको बताया था कि कोई भी फिल्टर पेपर टेन प्लस टू के बाद जो है नेशनल लेवल पे प्रेजेंट नहीं है इंडिया में अभी तक, ठीक है। पर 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 बी फार्म के बाद नेशनल लेवल पे एग्जाम प्रेजेंट है और फिल्टर पेपर भी अवेलेबल है, जिसको कहते हैं हम लोग graduate pharmacy aptitude test, GPAT, ठीक है, ग्रेजुएट pharmacy एप्टीट्यूड टेस्ट, ये भी एक नेशनल लेवल का एग्जाम होता है। जब बेटा आप टेन प्लस टू में थे तो जेई का नाम सुने होंगे, नीट का नाम सुने होंगे, जैसे नेशनल लेवल पे एग्जाम होती है, वैसे जीपेट भी जो होता है एक नेशनल लेवल का एग्जाम होता है, ठीक है, ये भी एक नेशनल लेवल का एग्जाम होता है, ठीक है। तो जो बी फार्म के स्टूडेंट होते हैं वो इस एग्जाम में बैठते हैं और इसको क्वालिफाइड यदि करते हैं तो उनका एडमिशन जो होता है एम फार्म में होता है, ठीक है, एम फार्म में होता है, एम फार्म में होता है। अब देखो बच्चों, कुछ इसके आगे भी एक सरप्राइज है जो आपको पता नहीं होगा, मैं अभी बताऊंगा आपको, ठीक है, यहाँ समझिएगा। अब देखिए यहाँ पर आइए पहले, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, तो मैंने बताया आपको कि बहुत सारे स्कोप बढ़ जाते हैं। डी फॉर्म में जो जो अपॉर्चुनिटी थी सारी अपॉर्चुनिटी आपको भी मिलती है, किसी में कोई भी कोताही नहीं है, कोई भी कमी नहीं है। टोटल चीज जो वो चीज कर सकते हैं वही टोटल आप भी कर सकते हैं, total according to law PPR regulation act 2015। बेटा ये एक रेगुलेशन एक्ट है जो, जो आपकी जो काउंसिल थी, जो मैंने सुनी बताया ना pharmacy काउंसिल ऑफ इंडिया, ठीक है, जो काउंसिल इसको गवर्न करती है, जैसे बोर्ड्स होते हैं वैसे काउंसिल्स होती हैं, ठीक है। तो जैसे कि मेडिकल एमबीबीएस को गवर्न करना है तो एमसीआई है, एनएमसी है, वैसे पीसीआई है। तो पीसीआई के अकॉर्डिंग आप सब बराबर हो, ठीक है, कोई चीज़ नहीं है, ठीक है, आपके पास एक्स्ट्रा चीज़ें हैं, कर सकते हो, तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो, ठीक है। तो मैं हायर एजुकेशन बात कर रहा हूँ, फिर आप जो है यहाँ पे मार्केटिंग की जॉब भी कर सकते हो, ठीक है। बेटा वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा, मैं फिर से बार बार बोल रहा हूँ, उस वीडियो में मैं पूरा डिटेल बताया हूँ, यदि यहाँ बताऊंगा फिर दस पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा लग जाएगा और कोई मतलब नहीं निकलेगा। उस वीडियो को यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, उस वीडियो को जाके आप देख लीजिएगा, जाकर देख लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, ठीक है, उसका लिंक जो है लगा दूंगा, आप जरूर देखिएगा उस वीडियो को, यहाँ के यहाँ पे वो चीज़ आनी चाहिए, ठीक है। तो देखिए ये चीज़ था। अब देखिए जीपेट, अब वो सारी चीज़ें स्कोप थी, ठीक है, तो अभी स्कोप पे ही मैं चल रहा हूँ। फिर वो जीपेट देते हैं, जीपेट के बाद वो एम फार्म कर सकते हैं, ठीक है। अब एम फार्म जो होते हैं बहुत सारे गवर्नमेंट कॉलेज आपके अवेलेबल हैं, जैसे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, ठीक है, ठीक है, जैसे पं, पंजाब सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, राजस्थान में सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, छत्तीसगढ़ में सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, बाला क्या नाम है, आ, फिर बिहार में भी है सेंट्रल यूनिवर्सिटी, साउथ बिहार, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट जगह पे मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिल जाएगी। जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पर जो है ये एम फार्म अवेलेबल है, डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट में। बारह स्पेशलाइज सब्जेक्ट है, पर चार जो है मेन कोर सब्जेक्ट माने जाते हैं। बेटा मैं बता दे रहा हूँ नाम भी आपको, फार्मास्यूटिक्स, कोलॉजी, फार्माकोलॉजी, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री और फार्माकोग्नोसी, ये कोर सब्जेक्ट है। बाद में जो है बायोटेक, बायोटेक भी आ चुका है, फार्मास्यूटिकल एनालिसिस आ चुका है, ठीक है, बहुत सारी चीज़ आ चुकी है, स्पेशलाइज आ चुकी है, pharmacy प्रैक्टिस भी है, ठीक है। तो ये कोर सब्जेक्ट माने जाते हैं थे। उसके बाद जो है स्पेशलाइजेशन और पीसीआई ने बढ़ा दिया दो हज़ार चौदह के बाद।
तो देखो बेटा, एम फार्म आप कर सकते हो जीपेट क्वालिफाइड होने के बाद। इसकी बेनिफिट क्या है? तो बेनिफिट क्या है कि आपके पास एक हायर एजुकेशन हो जाता है, हायर एजुकेशन हो जाता है, ठीक है। और हायर एजुकेशन के साथ साथ आपको बारह हजार चार सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से मिलते हैं यदि आप जीपेट क्वालिफाइड हो तो, ठीक है। ए आई सी टी ई आपको ये पैसा प्रोवाइड कराती है, पी सी आई नहीं। पी सी आई आपको पैसा नहीं देती है, ए आई सी टी देती है। ए आई सी टी ई ये इंजीनियरिंग को कंट्रोल करती है, टेक्निकल चीज़ों को कंट्रोल करती है। ये मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा गवर्न की जाती है, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा गवर्न की जाती है ए आई सी टी ई, ठीक है। और ये जो है टेक्निकल चीज़ों को कंट्रोल करती है, यही जो पैसा जो है देती है एम फार्म के बच्चों को, ठीक है, एम फार्म के बच्चों को देती है, ठीक है, बारह हज़ार चार सौ रुपये, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, तो आप जो है ये एग्जाम क्वालिफाइड करते हो, ये करते हो, अभी ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलती है। पर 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 यहाँ पे भी ड्रॉबैक है, ठीक है। क्या है लूप होल, समझने की कोशिश करेगा। आप टेन प्लस टू के बाद जो है नीट क्वालिफाइड करते थे तो आपका एक मिनिमम नंबर होता था, जैसे एक सौ सत्रह हो गया एस सी एस टी, ठीक है, ओ बी सी, एक सौ थर्टी फाइव हो गया ओ बी सी जनरल, ऐसा कुछ बनता है, ठीक है। उससे कम जो पाएंगे वो नहीं कर सकते, ठीक है। जो क्वालिफाइड करेंगे वही जो है ये क्या कहते हैं कि उनका एडमिशन होगा, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेजों में, चाहे कोई भी हो, प्राइवेट हो गवर्नमेंट हो, ठीक है। पर इसमें ऐसा नहीं है, इसमें जो है आप यदि पास नहीं कर पाते हो, नॉन क्वालिफाइड हो जाते हो, तब भी आप एम फार्म कर सकते हो प्राइवेट कॉलेजों से इजीली, ठीक है। और कुछ गवर्नमेंट कॉलेज, सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी खुद का एग्जाम करवा के नॉन जीपेट वालों को भरती हैं, ठीक है, कुछ, सब नहीं, कुछ। तो यहाँ पर भी एक ड्रॉबैक मिल जाता है, पर बात यही आती है कि वो सबको क्वालिफाइड भी नहीं कर सकते क्योंकि पैसा सबको देना पड़ेगा। यदि पचास से साठ हज़ार हर साल बच्चे बैठते हैं तो उसमें यदि हम चालीस हज़ार को क्वालिफाइड करवा देते हैं तो चालीस हज़ार को जो है ए आई सी टी को पैसा देना पड़ेगा, गवर्नमेंट के पास, गवर्नमेंट कहेगी मेरे पास बजट नहीं है, इस कारण जो है वो चार हज़ार या तीन हज़ार बच्चों को ही बस क्वालिफाइड करती है। रिजल्ट जो है आपका बस क्या कहते हैं आठ परसेंट या सात परसेंट ही बनता है, ठीक है। तो उन्हीं को पैसा मिलता है, बाकी बच्चों को पैसा नहीं मिलता है जो क्वालिफाइड नहीं कर पाते हैं, पर वो एम फार्म तब भी करते हैं, ठीक है। इसके ऊपर भी मैं बताऊंगा, ठीक है। वो अब ये हर चीज़ें हो जाती हैं, जो बी फार्म कर रहे होंगे उनके लिए वीडियो हो जाएगा फिर, ठीक है। तो मैं आपके लेवल का बताया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ है, आपको इतना चीज़ समझ में आ गया होगा, ठीक है। फिर बच्चा आप एम फार्म के लिए हो जाते हो, पर एक चीज़ याद रखना, जीपेट क्वालिफाइड यदि करते हो ना तो इसके बाद भी एक बच्चा एग्जाम होता है, इसको मैं अब बोलूँगा स्टेप वन, स्टेप फर्स्ट, एक होता है स्टेप सेकंड जिसका नाम है नाइपर जेई, नाइपर जेई, ये होता है स्टेप टू। मतलब कि आप जो जीपेट क्वालिफाइड करेगा वही नाइपर का एग्जाम दे पाएगा और उसी को नाइपर में एडमिशन मिलेगा।
ठीक है। जैसे बच्चों मेडिकल में एम्स है, जिपमर है, आईआईटी है इंजीनियरिंग में, उसी प्रकार जो है फार्मा में नाइपर है, जो एक आईएनआई संस्था है, इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस, जिसमें आपको एडमिशन मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक प्रेस्टिजियस संस्था है जो कि आपको जो है आपका एलिजिबिलिटी, आपका जो है क्वालिफिकेशन के आधार पर आपकी अच्छी खासी पैकेज भी लगती है। उसके ऊपर भी मैं कभी बात करूंगा, अभी आपके लेवल का वीडियो बना रहा हूँ तो इतना मैं बता दिया आपको कि यहाँ पर जो है आपको इसका फायदा मिलता है। तो यहाँ पर जो होती है ड्रॉबैक, जो मैं पीछे बताया था कि ये दिक्कत है वो दिक्कत है, वो जो बच्चे जब इस दुनिया में आते हैं तो उनका ड्रॉबैक खत्म हो जाता है और उनको एक नई चुनौती और, और पैसे की ओर जो कहते हैं कि बेस्ट परफॉर्मेंस, बेस्ट इनकम नहीं मिल पा रही है, उनको यहाँ पे इनकम मिलना शुरू हो जाती है। तो उनके लिए सबसे बढ़िया चीज़ हो जाता है यहाँ पर। तो यहाँ पर या तो यहाँ पर ये पंजाब यूनिवर्सिटी से कर लें या पाटलिपुत्र पंजाबी है, बहुत सारी यूनिवर्सिटी एम डी यू है। और इधर जो है नाइपर जैसे संस्था आपको देखने को मिलती है जहाँ पर पैकेज भी अच्छी खासी मिलती है, पाँच लाख, साढ़े पाँच लाख, चार लाख, साढ़े चार लाख, यहाँ से पैकेज आपकी स्टार्ट होती है और धीरे धीरे आपकी साल भर साल बढ़ती चली जाती है, जो कि एक अच्छी अमाउंट होती है इंडिया के अकॉर्डिंग। और बहुत बच्चे जो होते हैं फिर पीएचडी करने भी चले जाते हैं। तो ये रहा आपका ड्रॉबैक की बात करें तो ड्रॉबैक जो है बहुत सारे ऐसे इस फील्ड में होते हैं जो अपना जो है रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है मेडिकल क्षेत्र मतलब कि हेल्थ केयर सिस्टम में भी अपना चाहते हैं, पर उनको जो है ये सोसाइटी जो है रिकॉग्नाइज नहीं करता है, मानता ही नहीं है वो कि वो क्लिनिक खोलने का अधिकार जो इसको मिलता है उनको ज़्यादा राइट्स होती है और डॉक्टर होना एक अपने आप में ही उनको अलग करता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है डॉक्टर नाम की कोई चीज़ मिलती नहीं है। कुछ लोग जो है डी आर एक्स जैसा कोई चीज़ लगाते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ होता है डी आर एक्स, ठीक है, ड्रग एक्सपर्ट का उनकी, पर ये कोई भी चीज़ होती नहीं है, ये जो है एक मिथ है, एक स्यूडो है, ठीक है, जो कि पीसीआई ना, ना इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन या पूरे वर्ल्ड में कोई नहीं लगाता, ये अपने मन से लगाते हैं अपने आप को रिप्रेजेंट करने के लिए। थोड़ा डॉक्टर वैसी फीलिंग आती है, जो कि बहुत ही मैं सटीक बोलता हूँ बेकार चीज़ है, या कहूँ तो ये गलत चीज़ है, लगाई मत, रजिस्टर्ड pharmacist ही ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि ये थोड़ा आपको अजीब, थोड़ा अलग कर देता है और अजीब दिखने में लगता है। बहुत लोग को मैंने इसमें मजाक करते हुए भी देखा है, मजाक करते हैं लोग डी आर एक्स वर्ड को। तो ये सब चीज़ें फालतू चीज़ें ना लगाकर, क्योंकि जो यूथ है जो सबसे अधिक pharmacy करने आ रहे हैं वो सबसे अधिक इसका यूज कर रहे हैं डी आर एक्स। डी आर एक्स क्या है, यदि कोई आपका ही पड़ोसी पूछ देता है कि भैया डी आर एक्स हो आप कहाँ, अच्छा डी आर एक्स आप हो आप, तो भी तो पूछेगा कि कौन आपको डी आर एक्स देता है, डी आर एक्स क्या है, एडवोकेट है, चलो ठीक है एडवोकेट है, ए डी भी लिख दिया, इंजीनियरिंग है ई आर लिख दिया, ठीक है। अब डी आर एक्स लिखते हो, आप pharmacist लिखो ना, तो आप तो pharmacist हो, ड्रग एक्सपर्ट तो कहाँ हो, आप तो pharmacist लिखो, पी एच लिखो या आर पी एच लिखो, ये समझ में आता है। जैसे इंजीनियरिंग है, इंजीनियर क्या लिखते हैं, या सी ए है, सब तो कोई सी ए होता है तो क्या लिखता है, सी ए लिखता है अपने आगे, समझ में आता है सी ए। एडवोकेट लिखता है, ए डी भी लिखता है, ठीक है। तो आप ड्रग एक्सपर्ट डी आर एक्स क्या लिख रहे हो, D R X drug expert, drug expert किस बात के एक्सपर्ट भाई, मुझे भी बता दो जरा, मैं भी जानना हूँ एक्सपर्ट किस बात के हो आप, ठीक है।
तो यार एक्सपर्ट ऐसे नहीं होता है ना यार, एक्सपर्ट का क्या मतलब है, आप पहले डिफिनीशन ढूंढो ना गूगल में कि एक्सपर्ट का मतलब क्या होता है, ठीक है। अपने आप को खुद ही आप वो कर दिए कि मैं मैं ड्रग एक्सपर्ट हूँ, आप pharmacist हो, pharmacist का मतलब मतलब ही अलग है। अब उसका डिफिनीशन देखो ना, तो यहाँ पर चीजें बेहुदगी चीजें मैं नहीं मानता इस सब चीजों को। और ये डीआरएक्स वर्ड यदि जो लिख रहे हैं भाई हटा दें, ठीक है। सोशल मीडिया पे आप यूज कर रहे हो, ठीक है, कोई बात नहीं, यूज करो। तो मैं आपसे कहूंगा हाथ जोड़ के कि आप pharmacy वर्ड यूज करो, pharmacist वर्ड यूज करो, ज्यादा बेटर है, ज्यादा फीलिंग देता है यार, आग दिखाता है। आप अपने आप को चेंज क्यों कर रहे हो नाम में, ठीक है। तो मैं ये कहूंगा पीएच यूज करो, आरबीएच यूज करो, ठीक है, ये सब चीज यूज करो, ज्यादा आपको इफेक्टिव लगेगा, ठीक है। तो मीडिया भी आपको रिकॉग्नाइज करेगी, मीडिया आपको रिपोर्टिंग करेगी, तो ये सारी चीजें हैं आपको देखने को मिल जाती हैं। उसके ऊपर भी मेरा एक वीडियो है, उस वीडियो को जरूर जाके आप देखिएगा, मैं उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डीआरएक्स के ऊपर भी है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिल जाती हैं। अब क्या है कि अब सोशल एक्टिविटी, फिर बहुत लोग जो होते हैं फार्मा क्लिनिक नाम का कोई चीज बनाते हैं जो कि अभी तक कोई एग्जिट करता नहीं है, ठीक है। अब लोग कहेंगे कि इसमें सर झोला छाप जो खोल खोल के बैठ रहे हैं, तो झोला छाप तो अनपढ़ है यार, वो दस पास है, बारह पास आउट है, कुछ तो बीए वाले हैं, वो कर रहे हैं। <laughs> तो, तो तुम भी वही करोगे तो तुम्हारे उनके पढ़े लिखे में अंतर क्या रह गया? तुम एलोपैथिक साइंस से पढ़ाई की हो, तुमने मॉडर्न साइंस की पढ़ाई की है, अब तुम भी यही कर रहे हो, अब उनसे तुम तुलना कर रहे हो। जब यही था कि तुमको उससे तुलना करना पड़ रहा है तो भाई तुम सोचो लोग तुम क्या कर रहे हो, ठीक है। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि वो चीज है, इसको रूल में लेके आओ ना, तुम पीसीआई से कहो कि मुझे रूल में लेके आइए। बहुत लोग कहते हैं कि सर समय लगेगा, एनएमसी नहीं मानती, एमबीबीएस नहीं मानते। आपकी बात भी सही है, मैं भी आपकी दिक्कत समझता हूँ कि आपकी दिक्कत है, ये मेन चीज प्रॉब्लम है, पर इसको आपको कुछ ना कुछ तो हम लोग को करके कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, चाहे मैं ही क्यों ना हूँ, कुछ ना कुछ करके तो हम लोग को करना ही पड़ेगा। लड़ाई इसके लिए फाइट तो करनी पड़ेगी कि इसको रूल में लेके आए, रजिस्ट्रेशन करें, क्योंकि बहुत लोग जो है फिर पकड़ाएंगे, ठीक है। अंजना ओम कश्यप झोला छाप बोल के चली जाएगी, ठीक है। आप प्रैक्टिस करेंगे तो, तो क्या कहते हैं कि सब चीजों को लेकर हमको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। अब इसके ऊपर भी एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है बच्चों, टेन प्लस टू के हो तो आपको इतना समझ में आ गया होगा, तो आपको अब समझ में आता होगा कि pharmacy को लेकर इतने वीडियो जो है मेडिकल में बनते हैं, बच्चे बनाते हैं, ये कॉलेज देखो वो कॉलेज देखो, आपको इस प्रोफेशन में देखने को नहीं मिलते होंगे, क्योंकि इसमें सत्तर से अस्सी परसेंट बच्चे जो हैं खुद डिप्रेशन में हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये देखने को मिलती है, ठीक है। इसके आगे मैं बात करता हूँ इसी फील्ड में, इसी में बात करना हूँ। अभी बी फार्म बहुत लंबा है, ठीक है, ये बहुत वास्ट टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक है, छोटा मोटा टॉपिक नहीं है, खत्म ऐसे ही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए बच्चा जब फर्स्ट ईयर में होता है ना, बहुत खुशी खुशी रहता है फर्स्ट ईयर में, ठीक है, खुशी रहता है, हैप्पी है, ठीक है। और second year, third year, fourth year जाते जाते बच्चा जो है पूरा डिमोटिवेट हो जाता है। क्यों? क्योंकि पैकेज की बात आ जाती है कि यदि आप एमबीबीएस किए हुए हो तो आप गवर्नमेंट सेक्टर में आपको सत्तर हजार का पैकेज मिनिमम सत्तर हजार पर मंथ के हिसाब से स्टार्टिंग हो जाती है एमओ की, मेडिकल ऑफिसर की। बट बी फार्म की हो तो गवर्नमेंट सेक्टर में आपको डी फार्म लेवल पे जॉब मिलती है, ठीक है, डी फार्म लेवल पे। डी फार्म की कितना मैं बताया था, बारह हजार, तेरह हजार, चौदह हजार, बीस हजार की। और यदि गवर्नमेंट जॉब निकलेगी तो दो निकलेगी, बताइए, दो, एक, एक लाख बच्चों में दो जॉब, ये, ये सही है?
फिर प्राइवेट में बात करें तो प्राइवेट कंपनियां चूस लेती हैं, बच्चों को सक कर लेती हैं, दस दस घंटे बारह बारह घंटे काम करवाती हैं और दस हज़ार रुपये से स्टार्टिंग करती हैं। बढ़ते बढ़ते दस आठ साल हो जाता है, ठीक है। तो बच्चे भी संख्या इतनी ज़्यादा बन चुकी है, कुकुरमुत्ते के बाद भी जो कॉलेज खुल चुके हैं, इसमें भी अच्छे कॉलेज की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, छोटे कॉलेज की बात कर रहा हूँ जो गली मोहल्ले में खुल के बैठे हुए हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें दिक्कत आती हैं। तो ये सब चीज़ बिजनेस प्रॉपर्टी हो गई है और दिक्कतें बार बार आती जाती हैं। जो अच्छे कॉलेज होते हैं बेचारे वो वो इस चीज़ों से परेशान है, N I N I R F ranking के कॉलेज, और वो चीज़ जो है उनको भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट कहीं ना कहीं करती रहती है हमेशा बेचारे, ठीक है। तो उनके लिए बहुत बड़ा ड्रॉबैक बन जाता है ये चीज़, और उनको भी बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कोई कौन पढ़ना चाहता है, सत्तर परसेंट लोग पढ़ना नहीं चाहते हैं, सोचते हैं कि घर बैठे डिग्रियां मिल जाए, कौन एग्जाम देना चाहता है, ठीक है। तो वही सारी चीज़ें यहाँ पर कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली इफेक्ट करती हैं। और बी बी फॉर्म के बाद जो है फिर जो पीजी करने चल जाते हैं तो उनको उनका तो लाइफ धीरे धीरे सिक्योर होने की ओर चले जाते हैं। पर बी फॉर्म पे भी लाइफ सिक्योर होती है, और क्या नाम है उसके ऊपर भी वीडियो मैंने बनाया है। पर आज के समय आ, क्या नाम है कंपटीशन ज़्यादा है, अभी कोई ज़्यादा स्कोप बढ़ा नहीं है। आ, इनका जो स्कोप है अभी ऐसे चल रहा है, कोई चीज़ नया चीज़ मिला नहीं है, ना कोई पावर मिली ना कुछ मिला है, ठीक है। मैं इसके ऊपर भी बनाऊंगा कि पावर क्या होती है, पावर पावरफुल कोर्स क्या होते हैं, ठीक है। अभी इतना ही समझिए। तो ये सब चीज़ें जो हैं आपको देखने को मिलती हैं, ये सभी दिक्कतें आपको कहीं ना कहीं इफेक्ट करती हैं। तो I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। यदि इससे रिलेटेड कोई भी यदि मेरे पास जानकारी छुटी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा बच्चों, और उसको जो है मैं समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा, और फिर मिलेंगे, ठीक है। और यदि अपने चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। और यदि आप क्या नाम है अपने शेयर नहीं किया वीडियो को जरूर शेयर कर लीजिए। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, नए पार्ट के साथ, जिसमें हम बात करेंगे डॉक्टर ऑफ pharmacy के स्कोप के बारे में, एडवांटेज डिसएडवांटेज के बारे में, ठीक है। इसके ऊपर आप बहुत वीडियो पाए होंगे, बहुत लोग कंफ्यूज पाए होंगे, ठीक है। मैंने ऊपर इनके सिलेबस के ऊपर बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है ऑलरेडी, आप इसको जाके आप देख सकते हैं, तब भी हम इसके ऊपर बात करेंगे। और बी फार्म के गवर्नमेंट कॉलेज के ऊपर भी मैंने कुछ वीडियो बनाई है, आप जिस स्टेट के वहाँ पे भी गवर्नमेंट कॉलेज होती है तो वहाँ पर भी जो है आप देख लीजिए, ठीक है। गवर्नमेंट से जो बी फार्म करते हैं उनकी थोड़ी वैल्यू होती है समाज में, और क्या कहते हैं उनको लोग समझते हैं कि ठीक है चलिए सर आपने बी फार्म गवर्नमेंट से की है तो आपके में अंदर कुछ क्षमता होगी। मैं भी मानता हूँ कि अंदर उनके अंदर क्षमता होगी। अब जो प्राइवेट में डायरेक्ट एडमिशन ले लेते हैं वो कोई कंपटीशन फाइट नहीं करते हैं, ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक बन जाता है कि यार कोई अपना कंपटीशन फाइट किए आप कैसे किसी कॉलेज को लेकर अपनी कंप्लीट करते हैं। फिर उनके अंदर भी वो रहती है कि मैंने कुछ चीज़ देखिए, जब चीज़ आप बड़ा फाड़ते हो ना, हाँ जब बड़ा फाड़ते हो ना तो आप भी खुद कॉन्फिडेंस रहते हो कि मैंने बड़ा फाड़ा है कुछ चीज़, तब जाके मैंने इस चीज़ को हासिल की है।
आजकल जो है लोग पूछ देते हैं भाई क्या किया तुमने, भाई क्या किया तुमने, आ, कौन सा एग्जाम दिया है, लोग आप नज़र इधर उधर घुमाते ले जाते हो। तो भाई ये सब चीज़ें जो इफेक्ट करती हैं, ये चीज़ें, ये एक कंपटीशन, एक फिल्टर पेपर होना चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें थी और आई आई होप आप टेन प्लस टू में हो तो आप इस चीज़ को समझोगे मेरे बातों को। और यदि बच्चों नहीं समझ में आएगा आप पूछो कमेंट में, ठीक है, मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है, आराम से समझाऊंगा, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे डॉक्टर ऑफ pharmacy पर। आज के लिए इतना ही, thank you.